नमस्कार दोस्तों, Big Bull marketing के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए, धन्यवाद। तो गाइस, आज हम डिस्कस करेंगे BPCL शेयर के बारे में, क्या आपको इस शेयर पे निवेश करना चाहिए नहीं, और इस शेयर में आपको आने वाले टाइम में क्या टारगेट देखने को मिल सकते हैं, कहाँ इस शेयर का सपोर्ट बनेगा और कहाँ पे रेजिस्टेंस, सारा हम आपके लिए गाइस क्लियर कर देंगे। तो वीडियो के एंड तक गाइस जो है ज़रूर बने रहिएगा। तो गाइस सबसे पहले कंपनी के फंडामेंटल डिस्कस कर लेते हैं। तो कंपनी का स्टॉक नहीं ज़्यादा ओवरबॉट जोन में और ना ही एएसएम की किसी रेड फ्लैग लिस्ट में। कंपनी की जो annual growth rate, profit generation सारी की सारी पॉजिटिव में गाइस। तो चलिए गाइस अब इसका डीप टेक्निकल एनालिसिस करते हैं। गाइस अब हम डिस्कस करेंगे कि BPCL का जो फंडामेंटल्स है वो क्या इंडिकेट करें और इस शेयर में आपको आने वाले टाइम में क्या टारगेट देखने को मिल सकते हैं। तो गाइस यहाँ पे पहले ओनरशिप की बात करें तो 55% जो है क्लोजली हेल्ड है बाय प्रमोटर्स, एफ आईज और म्यूचुअल फंड्स वगैरह के वहाँ, और 44% जो है वो अवेलेबल है ओपन मार्केट में, जो अपने रिटेल इन्वेस्टर हैं, इंडिविजुअल इन्वेस्टर हैं, उनके वहाँ जो है 44% की होल्डिंग्स है। और बात की जाएगा इस कंपनी के जो वैल्यूएशन है, आप देखते हैं वैल्यूएशन पे एक ड्रॉप हमें देखने को मिला, क्योंकि आपको पता है शेयर प्राइस में हमें करेक्शन देखने को मिला था, क्योंकि आपको पता है BPCL जो है काफ़ी ज़्यादा क्रूड ऑयल जो है डिस्काउंट में बेच रही थी डोमेस्टिक मार्केट में एज़ कंपेयर टू जो इंटरनेशनल मार्केट से प्राइसेस में उठा रही थी, जिसकी वजह से इनके revenue growth rate, growth and profitability में काफ़ी नेगेटिव इंपैक्ट हमें देखने को मिला था और काफ़ी ज़्यादा जो है इसकी वजह से BPCL जो है स्ट्रगल कर रहा था, जिसकी वजह से हमें इनके वैल्यूएशन में एक ड्रॉप देखने को मिला और एक जो है करेक्शन हमें देखने को मिली गाइस। और यहाँ पे बात की जाए गाइस कंपनी की ग्रोथ एंड प्रॉफिटेबिलिटी की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कंपनी का जो रेवेन्यू और नेट इनकम वगैरह वो गिरी, क्योंकि जो है कंपनी के जो एबिटा वगैरह है बॉटम लाइन उससे काफ़ी इम्पैक्ट हुए थे, क्योंकि इन्हें काफ़ी डिस्काउंट में जो क्रूड ऑयल बेचने को पर मिल क्रूड ऑयल सॉरी बेचना पड़ रहा था एज़ कंपेयर टू जिस प्राइस में ये जो थे खरीद रहे थे इंटरनेशनल मार्केट में। जैसे कि गाइस अगर ये पचास रुपये के भाव पे खरीद रहे थे तो इन्हें डोमेस्टिक मार्केट में जो है चालीस रुपये के भाव में बेचना पड़ रहा था, जिससे इन्हें साफ जो था हर लीटर पे जो है फॉर एग्जांपल दस रुपये का जो था लॉस हो रहा था। तो इससे इन्हें करोड़ों का जो था लॉस हो रहा था हर दिन गाइस, जिसकी वजह से हमें इसके ग्रोथ एंड प्रॉफिटेबिलिटी में गिरावट देखने को मिली और शेयर प्राइस में भी एक गिरावट जो है देखने को मिली गाइस। तो भाई गाइस बात की जाए तो इसकी वजह से कंपनी डिविडेंड देने में भी स्ट्रगल करी थी, कंपनी पे इसकी वजह से डेप्ट भी बढ़ा। तो गाइस अब जो है आपको पता है क्रूड ऑयल के प्राइसेस जो है गिर चुके हैं, तो अब जो है BPCL जैसे स्टॉक जो है काफ़ी अच्छे हैं गाइस और काफ़ी बढ़िया वैल्यूएशन पे आपको मिल रहे हैं। और अब जो है इनकी जितनी नेगेटिव न्यूज़ थी वो आनी थी वो आ चुकी है और कंपनी जो है अब काफ़ी अच्छी तरीके से अपने total revenue, gross profit, EBITDA, net income वगैरह को जो है इम्प्रूव करेगी। तो गाइस अब हम चार्ट्स में आपको एक्सप्लेन करते हैं कि क्या सेटअप स्टॉक का बन रहा है। तो गाइस अब यहाँ चार्ट पे समझते हैं कि BPCL में क्या सेटअप बन रहा है। तो हमने आपको कहा था गाइस कि जो है BPCL आपको 300 से नीचे जाता हुआ नहीं दिखेगा, क्योंकि वहाँ पे बहुत हैवी जो है इंस्टीट्यूट बाइंग है और आप देखते हैं 300 के लेवल पे इसने जो एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लिया और वहाँ से हमें एक बाइंग देखने को मिली और एक अच्छा डायरेक्शन वहाँ से स्टॉक का बना। तो गाइस चार्ट पे अब काफ़ी पॉजिटिव सेटअप बन रहा है, तो यहाँ से जो है हमें लगता है एक ब्रेकआउट हमें देखने को मिलेगा और आने वाले टाइम में BPCL आपको पहले 400 का होता हुआ दिखेगा और उसके बाद जो आपको 500 के लेवल भी जो है BPCL में देखने को मिलेंगे। तो गाइस BPCL पे आप बेफिक्र होकर बैठिए, कंपनी का बीटा भी पॉजिटिव में आ रहा है, कंपनी का जो आरएसआई इंडिकेटर है वो भी एक बुलिश ट्रेंड शो कर रहा है। तो गाइस BPCL एक बाय कॉल रहेगा और आपको इस शेयर में बेफिक्र होकर बैठना है, कोई भी आपको घबराने की ज़रूरत नहीं, ये शेयर आपको डिसअपॉइंट नहीं करेगा। काफ़ी तगड़ी रैली जो है स्टॉक में बनेगी और काफ़ी अच्छी बाइंग जो है हमें इस शेयर में देखने को मिलेगी। तो गाइस BPCL एक बाय कॉल रहेगी और यहाँ पे जो है आप लोग अपनी पोजीशंस को होल्ड करके चल सकते हैं और as a long term investor इस शेयर में बैठ सकते हैं। यहाँ पे आपको आने वाले टाइम में अच्छे खासे रिटर्न देखने को मिलेंगे, क्योंकि गाइस जितनी नेगेटिव न्यूज़ आनी थी आ चुकी है, कंपनी काफ़ी फेयर वैल्यूएशन पे आपको मिल रही है और यहाँ से आपको एक रैली स्टॉक में बनती हुई दिखेगी। 300 का आपने यहाँ पे स्टॉप लॉस लेके चलना है और 500 के टारगेट आपको आने वाले एक साल के अंदर देखने को मिल जाएंगे। तो गाइज़ हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद गाइज़।